नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप ये दो तरीके के ओवरलॉक देख रहे होंगे, एक तो सिंपल वाली सादी और एक देख रहे होंगे ये फाइव थ्रेड। तो इसमें से आपको कौन सी लेना चाहिए और इनमें क्या क्या फ़र्क होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि अगर आपका कैसा काम है, आपको किस तरीके की ओवरलॉक लेना चाहिए वो इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बिल्कुल बताएंगे। इनमें दोनों में क्या खासियत होती है और आपको कौन सी लेना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं छोटी वाली ओवरलॉक की। तो देखिए छोटी वाली जो ओवरलॉक होती है वो आप पैर से चला सकते हैं, यानी कि बिना मोटर आप चला सकते हैं, प्लस उसमें मोटर भी लगा सकते हैं। तो दो चीज़ें इसमें होती हैं। क्या होता है कभी कभी लाइट आ रही नहीं आ रही है तो आप जो है मोटर लगा सकते हैं। दूसरी चीज़ क्या है, इसमें ब्लेड भी लगा सकते हैं आप, मतलब लगा ही होता है, लेकिन क्या होता है कि ब्लेड आप बहुत ज़्यादा मतलब मोटा कपड़ा इससे नहीं कट कर सकते और बहुत अच्छे से ये वर्क नहीं करता ब्लेड, मतलब कुछ दिन चलता है उसके बाद बेकार हो जाता है। तो यानी कि मोटा मोटा समझ लीजिए ये सिविल के काम के लिए सिर्फ ओवरलॉक होती है। यानी कि अगर आप पैंट शर्ट बना रहे हैं सिविल की और सूट है ब्लाउज है, मतलब कुछ भी बना रहे हैं तो आप इसको ले सकते हैं सिंपल दुकान के लिए या फिर घर के लिए। अब देखिए अब बात कर लेते हैं ये फाइव थ्रेड मशीन की। तो देखिए इसमें कि कम चार पांच वैरायटियाँ आती हैं, वो मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले होती है तीन धागों वाली, तो तीन धागे ही सिर्फ उसमें चलते हैं, यानी कि सिर्फ और सिर्फ ओवरलॉक ही करती है वो, सिर्फ उसमें तीन धागे होते हैं। तो वो मिल जाती है आपको बहुत ही सस्ती, थोड़ी सी सस्ती मिलती है मशीन वो। और उसके बाद आती है फोर थ्रेड। फोर थ्रेड में क्या है, ओवरलॉक होती है, उसके बीच में एक सिलाई जाती है। तो उससे क्या होता है, जो टी शर्ट लोग बनाते हैं, टी शर्ट है लोअर है, तो उसमें साइड जो होती है लगी हुई और बाजू वगैरह लगी होती हैं, तो वो सब फोर थ्रेड से लगी होती हैं। यानी कि होजरी का काम आप इससे ही करेंगे, फोर थ्रेड से होता है, समझ गए ना। तो ये फोर थ्रेड यानी कि ओवरलॉक भी करती है और फोर थ्रेड होजरी का भी काम आप कर सकते हैं इससे। तो दो काम आप इससे कर सकते हैं फोर थ्रेड से, इसी में की आती हैं। तीसरी जो मशीन आती है इसमें की वो होती है फाइव थ्रेड। फाइव थ्रेड में क्या होता है, एक तो आप ओवरलॉक कर सकते हैं, उसके पड़ोस में एक खुद की सिलाई लगेगी। आप जीन्स की पुट्ठे पे सिलाई देखते होंगे, अंदर साइड में देखना कभी भी इंटरलॉक के साथ में पड़ोस में एक चेन वाली सिलाई लगी होगी, तो वो फोर थ्रेड फाइव थ्रेड की ही होती है। तो उससे क्या होता है, फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है और इसकी सिलाई जो है चटकती नहीं है, तो इसलिए जीन्स में यही सिलाई लगती है। क्योंकि अगर इस वाली मशीन से अगर जीन्स में सिलाई लगाएंगे या फिर स्ट्रेचेबल में लगाएंगे चटक जाएगी। तो चैन वाली है वो अगर उसको खींचोगे थोड़ा सा तो चैन के जो लच्छे बने होते हैं वो भी हल्के से खींच जाते हैं, तो सिलाई नहीं चटकती है। तो यानी कि पाँच धागों वाली वो होती है फाइव थ्रेड, तो उसके साथ में चेन वाली भी लगा सकते हैं। अब बात करते हैं सिक्स थ्रेड की। अब उसमें क्या है, आप ओवरलॉक कर सकते हैं, उसके पड़ोस में जैसे सिलाई हमने बताया वो भी लगा सकते हैं। उसके उसके बावजूद आप फोर थ्रेड का भी उसमें काम कर सकते हैं, यानी कि फोर थ्रेड के जो टी शर्ट है वो भी बना सकते हैं। वो और ज़्यादा महंगी आती है क्योंकि उसमें छः धागे पड़ते हैं, यानी कि छः सुइयाँ लगी होती हैं। तो अब बात करते हैं आपको कौन सी लेना चाहिए। तो देखिए ओवरलॉक जो है अगर आप सिर्फ सिविल के लिए अगर आपको चाहिए और आपकी घर पे काम कर रहे हैं यूज के लिए है, या फिर जो है आपने कोई आपकी बहुत बड़ी शॉप नहीं है, छोटी शॉप है, तो आप इस मशीन को ले लें, ओके, काफ़ी सही रहेगा। तो ओवरलॉक छोटी वाली आपको ले लेना है। लेकिन अगर आपका कोई एक्सपोर्ट का काम है या फिर जो है आपका थोड़ा सा ऐसा काम है इसमें आपको फिनिशिंग ओवरलॉक में अच्छी चाहिए, या फिर आपको मोटा कपड़ा ज़्यादा उसमें यूज होता है, मोटे कपड़े पे ओवरलॉक करना होती है, या फिर आपकी को कुछ बहुत बड़ी दुकान है और आपको बिल्कुल फिनिशिंग चाहिए हर कपड़े में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। फाइव थ्रेड का ले सकते हैं या फिर तीन धागों वाले भी ले सकते हैं, वो आपको सस्ती पड़ जाएगी। अब इसमें खासियत क्या होती है वो मैं आपको बता दूं। इसकी जो इंटरलॉक होती है छोटी वाले की, इसका टाँका बिगड़ जाता है बहुत जल्दी, यानी कि आप चला रहे हैं बीच में तो थोड़ी सी चली, लगभग आधा मीटर चली, उसके बाद टाँका इसका बिगड़ गया, तो वो इंटरलॉक जो है गड़बड़ चलने लगती है, फिर सही हो जाती है, फिर गड़बड़ चलने लगती है, यानी कि ब्लेड से सफाई से कटता नहीं है कपड़ा, इसीलिए जो है ये इंटरलॉक का टाँका जो है वो गड़बड़ चलता रहता है। तो इसकी वजह से इसकी इंटरलॉक में इतनी ज़्यादा सफाई नहीं होती है बिल्कुल भी। लेकिन जो फाइव थ्रेड और फोर थ्रेड की ये इनकी इंटरलॉक जो होती है वो इनकी, क्योंकि उसमें ब्लेड लगा होता है तो बिल्कुल ब्लेड उसका बहुत ही मजबूत होता है और अच्छा एकदम कपड़े को बिल्कुल बारीकी से काट देता है, कैसा भी कपड़ा हो। तो उसके बाद जो इंटरलॉक उसकी होती है वो बहुत ही एकदम नेक्स्ट लेवल की होती है। तो इसलिए जो जितने भी अच्छे क्वालिटी के कपड़े होते हैं सब में यही इंटरलॉक की ज़रूरत होती है। तो अगर आप दूसरी चीज़ क्या होती है, इस ये आप सिर्फ मोटर से ही चला सकते हैं, सिर्फ उसमें मोटर लगा होता है इसी में, तो वो सिर्फ मोटर से ही चलती है और इसमें स्पीड बहुत ज़्यादा होती है छोटी वाली इंटरलॉक से, मतलब बहुत जल्दी आप इंटरलॉक करेंगे, एक फिनिशिंग के साथ करेंगे और बहुत ही सफाई के साथ होती है और बहुत ही बढ़िया इंटरलॉक होती है। तो इसलिए तो अगर आपका बहुत बड़ा काम है तो आप इसको ले लें, और अगर छोटा काम है सिर्फ जैसा कि हमने बताया घर में अगर यूज करना हो या फिर छोटी शॉप है तो आप इसको ले सकते हैं आसानी से, या फिर सिविल की दुकान अभी अभी खोल रहे हैं तो आप छोटी वाली इंटरलॉक ले सकते हैं, काफ़ी बेस्ट रहेगा। और अगर आप कुछ रेडीमेड डालना चाहते हैं या फिर जो है आपकी बहुत बड़ी शॉप है और कपड़े ज़्यादा आते हैं, फिनिशिंग भी चाहिए आपको, तो आप ये वाली इंटरलॉक ले सकते हैं फाइव थ्रेड वाली, ओके। और इसमें आपको अलग से तेल डालना होता है, उसमें आपको तेल डालने की ज़रूरत नहीं होती है, उसमें ऑटोमेटिक तेल भरा रहता है मशीन में ही। तो ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं, तो आपका जैसा काम हो उस हिसाब से आप ले सकते हैं। अब प्राइस की बात करें तो ये वाली जो प्राइस है इसका, ये आपको पैंतालीस सौ से छः हज़ार तक की मिल जाएगी मशीन पावदान सहित। उस वाली की बात करें तो पच्चीस हज़ार से स्टार्टिंग है और आप जो है आगे कोई भी ले सकते हैं। पच्चीस हज़ार से स्टार्टिंग है, मतलब एक लाख तक की भी ले सकते हैं। जापानीज़ वाली आती हैं वो बहुत ज़्यादा महंगी होती हैं, चाइना की होती हैं वो थोड़ी सी सस्ती होती है, यानी कि पच्चीस हज़ार से आपकी स्टार्टिंग है, बत्तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार ऐसे आपको मिल जाएगी, ठीक ठाक बढ़िया मशीन मिल जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये पता चल गया होगा। तो ये वीडियो दोस्तों अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।